अध्यायते है प्रकृति पुरुश तथा छेत्ना अर्यूने कहा एक कृष्ट मैं प्रकृति एवं पुरुश छेत्र एवं छेत्रग्य तथा ज्यान एवं ये के विशय में जानने काई छुप हूं श्री भगवान ने कहा ए कुंति पुत्र यह शरीर शेत्र कहलाता है और इस शेत्र को जानने वाला शेत्र ग्या है ए भरत्वंशी तुम्हे ग्यात होना चाहिए कि मैं भी समस्त शरीरों में ग्याता भी हूँ और इस शरीर सता इसके ग्याता को जान लेना जान कहलाता है ऐसा मेरा मत है अब तुम मुझसे यह सब संशेट में सुनो कि कर्म छेत्र क्या है, यह किस प्रकार बना है, इसमें क्या परिवर्तन होते हैं, यह कहां से उत्पन होता है, इस कर्म छेत्र को जानने वाला कौन है और उसके क्या प्रभाव है विभिन वैदी क्रंथों में विभिन रिशियों ने कारे कलापों के छेत्र तथा उन कारे कलापों के ज्याता की ज्यान का वर्णन किया है इसे विशेशुक से विदान्त सूत्र में कारे कारण के समस्त तर्क समेत सस्तुत किया गया है पंच महाभूत, अहंकार, बुद्धी, सव्यक्त, दसों इंद्रियां तथा मन, पांच इंद्रिय विशय, इच्छा, द्वेश, सुख, दुख, संघाद, जीवन की लक्षन, तथा ध्यर्य, इन सब को संख्षेप में कर्म का छेत्र, तथा उसकी अंतक्रियाएं कहा जाता है विनम्रता, दंबहींसा, अहिंसा, सहिश्नुता, सरल्ता, सामानि गुरु के पास जाना, पवित्रता, सिस्थिर्ता, आत्मसयम, इंद्रिय त्रप्ती के विशयों का परित्याग, अहंकार का अभाव, जन्म, गृत्यू, प्रधावस्ता, तथा रोग के दोशों के अनभू की वईराग्य, संतान, सिस्थि, घर तता अन्य वस्तों की मम्ता से मुष्पी, अच्छी तता बुली घट्माओं के प्रती संभाव, मेरे प्रती निरंतर अनन्य भक्ती, एकांते स्थान में रहने की इच्छा, जन्समु से विलगाओ, आत्मसाक्षात्तार की महत्ता को सु इन सब को मैं ज्यान घोशत करता हूँ, और इन के अधिक से जो भी है, वह सब अग्यान है, अब मैं तुम्हें ये के विशय में बतलाऊंगा, जिसे जान कर तुम नित्त ब्रम्म का आस्वादन कर सकोगे, यह ब्रम्म या आत्मा जो अनादी है, और मेरे अधिन है, इस पाव, आशें, सिर, तता मुह, तता उनके कान सरवत्र हैं, इस प्रकार परमात्मा सभी वस्तों में व्याप्त होकर अवस्थ है, परमात्मा समस्त इंद्रियों के मूल स्रोत हैं, फिर भी वे इंद्रियों से रहित हैं, वे समस्त जीवों के पालन करता होकर भी अनासक्त है वे प्रकति के गुणों से परे हैं फिर भी वे भौतिक प्रकति के समस्त गुणों के स्वामी हैं परंसत्ते जड़ तथा जंगम समस्त जीवों के बाहर तता भीकर इस्थ हैं सुख्ष होने के कारण वे भौतिक इंड्रियों के द्वारा जानने या देखने से परे हैं लेकिन वे कभी भी विभाजित नहीं है वे एक रूप में सिस है ज़्यपि वे प्रतेग जीव का पालन करता है लेकिन यह समझना चाहिए कि वे सबों का संधार करता है और सबों को जन्म देता है वे समस्त प्रकाशमान वस्तों के प्रकाश सोथ है वे भौते कंदकार से परे हैं और अगोचर हैं वे ग्यान हैं ये हैं और ग्यान के लक्ष हैं वे सब के हिदय में इस्तित हैं इस प्रकार मैंने कर्म शेत्र जान तथा ये का संग्षेप में वर्णन किया है इसे केवल मेरे भक्त ही पूली तरह समझ सकते हैं और इस तरह मेरे स्वभाव को प्राप्त होते हैं प्रकृती तथा जीवों को अनादी समझना चाहिए उनके विकार तथा गुण प्रकृती जन्य है प्रकृति समस्व भौतिक कारणों तता कार्यों की हेतु करी जाती है और जीव इस संसार में विविद सुक दुख के भोग का कारण कहा जाता है इस प्रकार जीव प्रक्रती के तीनों गुणों का भोग करता हुआ प्रक्रती में ही जीवन बिताता है यह उस प्रक्रती के साथ उसकी संगती के कारण है इस तरह उसे उत्तम तता अघम यूनिया मिलती रहती है तो भी इस शरीर में एक अन्य दिज्वे भोगता है जो इश् प्रकृति जीव तथा प्रकृति के गुलों की अंतक्रिया से सम्मंजित इस विचार धारा को समझ लेता है उसे मुप्ति की प्राप्ति सुनिश्चित है उसकी वर्तमान इस्तिती चाहे जैसी हो यहां पर उसका पनर जन्म नहीं होगा कुछ लोग प्रमात्मा को ध्यान के द्वारा अपने धीतर देखते हैं तो दूसरे लोग ज्यान के अनुशिलन द्वारा और कुछ ऐसे हैं चो निश्काम कर्म योग द्वारा देखते हैं ऐसे भी लोग हैं जो यद्यपिया ध्यात्मी ज्यान से अवगत नहीं होते पर अन्यों से परम पुरुष के विशाय में सुनकर उनकी पुजा करने लगते हैं ये लोग भी प्रामानिक पुरुषों से श्रवन करने की मनुवृत्पी होने के कारण जन्म तथा मृत्यू के पत्थ को पार कर जाते हैं ये भरत वंशियों मिश्रेश ये है जान लो कि चर तता अचर जो भी तुम्हें अस्त्तु में दीख रहा है वह कर्म शेत्र तता छेत्र के ज्याता का संयोग मात्र है जो परमात्मा को समस्त शरीरों में आत्मा के साथ देखता है और जो यह समस्ता है कि इस नश्व शरीर के भी तरनत व आत्मा नहीं परमात्मा कभी भी विनश्ट होता है वही वास्तव में देखता है जो व्यक्ति परमात्मा को सरवत्र तथा प्रतेग जीव में समान रूप से वर्तमान देखता है वह अपने मन के द्वारा अपने आप को भष्ट नहीं करता इस प्रकार वह दिव्य गंदव्य को प्राप्त करता है जो यह देखता है कि सारे कारे शरी द्वारा संबन किये जा जब विवेकवान व्यक्ति विभिन भौतिक शरीरों के कारण विभिन स्वरूगों को देखना बंद कर देता है और यह देखता है कि किस प्रकार से जीव सरवत्र फैले हुए हैं तो वह ब्रह्म बोध को प्राप्त होता है शाश्वद्रष्टी संपन लोग यह देख सकते हैं कि अबिनाश्य आत्म दिव्य शाश्वत तब गुणों से अतीत है कि अरजुन भौतिक शरीर के साथ संपर्क होते हुए भी आत्म न तो कुछ करता है और न लिप्त होता है जर्जपी आकाश सर्वव्यापी है कि इनको अपनी सुक्ष्ण प्रकृती के कारण किसी वस्तु से लिप्त नहीं होता इसी तरह ब्रह्म द्रश्टी में इस्तित आत्मा शरीर में सित रहते हुए भी शरीर से लिप्त नहीं होता हे भरत पुत्र जिस प्रकार सूर्य अकेले सारे ब्रह्मान को प्रकाशित करता है उसी प्रकार शरीर के भी तरिस्त एक आत्मा सारे शरीर को चेतना से प्रकाशित करता है जो लोग जान के चक्षों से शरीर तथा शरीर के जाता के अंपर को देखते हैं और भवबंधन से मुक्ति की विजी को भी जानते हैं उन्हें परम लक्षे प्राप्त होता है